नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन Bansal, vastu कंसल्टेंट। आज फिर अपनी इस सीरीज़ में Plot चयन से लेकर भवन निर्माण तक और भवन निर्माण से गृहप्रवेश तक, इस सीरीज़ में आज फिर मैं आप लोगों के लिए एक और नए विषय पर चर्चा करना चाहूँगा। आज का जो विषय है वो है open area. वास्तुशास्त्र के अनुसार किस दिशा में कितना open area आपको रखना चाहिए, इस बारे में मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से जानकारी देना चाहूँगा। आपका अपना Plot वेस्ट फेसिंग यानी पश्चिममुखी है, तो वास्तुशास्त्र के अनुसार आपको अपने यहाँ पर open area किस दिशा में कितना रखना चाहिए। आपके Plot का साइज़ बहुत बड़ा है और आप ये चाहते हैं कि चारों तरफ से आपकी बिल्डिंग ओपन हो जाए और बीच में आपकी अपनी बिल्डिंग बने, तो ऐसे में आपने करना क्या है, जब आप अपनी बिल्डिंग बनाते हैं तो उसमें ध्यान रखना है कि आपकी बिल्डिंग किस दिशा में किस जोन में बननी चाहिए। जब आप अपनी बिल्डिंग बनाएं तो उसमें ध्यान रखना है जो आपका अपना फ्रंट का भाग है यानी जो वेस्ट की दिशा है, उसमें वेस्ट में जितना open area आप रखते हैं उससे ज़्यादा open area आपका पूर्व दिशा में होना चाहिए। ऐसे ही जितना open area आप दक्षिण दिशा में रखते हैं उससे ज़्यादा open area आपका उत्तर दिशा में होना चाहिए। ऐसे में आपकी बिल्डिंग South वेस्ट की ओर बन जाती है और North East का भाग ज़्यादा खाली हो जाता है। एक तो इस प्रकार से आपकी बिल्डिंग बनती है कि आप चारों तरफ से उसको ओपन रख के बना सकते हैं। आप ये चाहते हैं कि आपकी बिल्डिंग एक दीवार पर बन जाए और तीनों तरफ open area रह जाए, तो ऐसे में आप अपनी बिल्डिंग South की दीवार के साथ बना सकते हैं। वेस्ट में भी open area रख सकते हैं, East में भी open area रख सकते हैं और North में भी open area रख सकते हैं। South में जब भी बिल्डिंग बन जाती है और तीनों तरफ से open area होता है तो उस घर के अंदर हमेशा ही खुशहाली आती है, नए नए प्रोजेक्ट उस घर में रहने वालों को मिलते हैं। वेस्ट में open area आपका कम होना चाहिए। कम का मतलब ये है कि जितना आप open area west में रखते हैं उससे ज़्यादा open area आपने East में रखना है। और North में भी open area जितना ज़्यादा होगा उतना ही आपके लिए फाइनेंशियली अच्छा होगा। पैसे आने के साधन हमेशा आपके घर के अंदर बने रहेंगे और नए नए प्रोजेक्ट आपको मिलते रहेंगे। आपके Plot का साइज़ कम है, कम का मतलब आपके Plot की चौड़ाई कम है और उसमें आप अपनी बिल्डिंग इस प्रकार से बनाना चाहते हैं कि South की दीवार और North की दीवार दोनों दीवारों पर आपकी बिल्डिंग बन जाए और फ्रंट और बैक में आप open area रखना चाहते हैं, तो ऐसे में आपने वेस्ट में open area जितना भी रखना है उससे ज़्यादा open area आपका East में पूर्व दिशा में होना चाहिए। यदि आप इस प्रकार से अपने घर को बनाते समय open area रखते हैं तो मेरा अपना ये मानना है कि आपके घर के अंदर हमेशा खुशहाली बनी रहेगी। बस एक बात का ध्यान रखना है, जो अंदर का स्ट्रक्चर है वो एज पर vastu भी होना चाहिए।
जो मैप आप आर्किटेक्ट से बनवाते हैं तो उसको एक बार वास्तु कंसल्टेंट से ज़रूर चेक कराएं। आप अपनी किसी भी साइट का मैप भेजकर हमसे ऑनलाइन सलाह लेना चाहते हैं तो आप हमसे ऑनलाइन सलाह भी ले सकते हैं। और आप अपनी किसी भी साइट का हमारे यहाँ से मैप बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से वास्तुशास्त्र के अनुसार मैप भी बनवा सकते हैं। और आप अपने यहाँ पर साइट विजिट के लिए हमें इनवाइट करना चाहते हैं तो आप हमें साइट विजिट के लिए इनवाइट भी कर सकते हैं। हमारे पिताजी द्वारा लिखित प्रथम पुस्तक लक्ष्मी प्रवेश कैसे हो, जिसमें उन्होंने वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपना अनुभव लिखा। आप हमारी यह पुस्तक मंगवाना चाहते हैं तो आप हमारी यह पुस्तक भी मंगवा सकते हैं, क्योंकि आप अपना नया घर बना रहे हैं तो हमारी यह पुस्तक आपके घर को वास्तु दोष मुक्त बनाने में सहायक जरूर होगी। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी तो मेरी इस वीडियो को लाइक भी करें और मेरी इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के फेसबुक ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर ज़रूर करें। मैं जो ये सीरीज़ लेकर आया हूँ, ये सीरीज़ किसी ना किसी व्यक्ति के काम जरूर आएगी। आपके सर्कल में हो सकता है एक व्यक्ति के भी ये वीडियो काम आ जाए तो वो व्यक्ति आपको धन्यवाद जरूर कहेगा कि उस व्यक्ति ने मुझे ये वीडियो भेजी थी और उस वीडियो के कारण मेरा घर एज पर वास्तु बन गया। तो इसलिए मैं कहना चाहूँगा कि आप मेरी इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के फेसबुक ग्रुप पर और व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि मेरी जो ये सीरीज चल रही है Plot चयन से लेकर गृह निर्माण तक और गृह निर्माण से लेकर गृहप्रवेश तक, इस सीरीज़ की जितनी भी वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आपको समय-समय पर मिलती रहे। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए मैं आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ।